हेलो आई शुडेंट्स माहु विकास और मैं आप सिरीका नॉलेज भी में यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में पुनाशागत करता हूँ आट शुडेंट्स आज की व विडियो में हम एक्टिव आयस में आए हुए इंपरेटिव संकेंश को कैसे पैसिव आयस में चेंज करें। इस टॉपिक का सालवेड एक्सरसाइज देखेंगे जैसा कि एक्टिवाइस में आए हुए जैसा की देख सकते हैं मैंने बोड पर लिखा आए चेंज दा फालोइं सं टेंस सीं ठू पैखिवाइस आ नहीं था है आ रहे वाकियों को पेशिवाइस में चेंज किजिए तो एद जो मैंने एक्सरसाइज लिखा हुआ वह एक्सेलेंट इंग्लिस ग्रामर बुग से लिखा हुगा है तो चलिए देखते हैं जो भी क्वेस्टन से आए हुए हैं उनके सोलूसन को और मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि मैं किवाल आपको इन क्वेस्टन का सोलूसन प्रोवाइट कर रहा हूं इस वीडियो में अगर आपको सीखना आए कि एक्टिव आए इंपरेटिव संटेंज को कैसे पैसीवाइश में चेंज करें तो आई बटन पर क्लिक करके आपको वोग वीडियो वाज कर लीजे आपको सारा जो मेथाड है वह आपको आसनी से समझ में आ जाएगा यहां पर मैं किवल सोलूशन आपको प्रोवाइट करने वाला हूं तो पहला जो क्वेस्चन है ड्रिंक मिल्क इवरीडे अर्था दूद को प्रतेक दिन पीओ तो इसको पैसिवाइस में हम लोग इस तरह से चेंज करेंगे लेट दा मिल् और कबी डन इसके बाद अगला जो क्वेस्चन है वह है गीव मी अबुक मुझे एक किताब दो तो इसको पैसिवाइस में हम दो तरह से बना सकते हैं क्योंकि दो अबजेक्ट आए हैं तो पहले आप इस तरह से बना सकते हैं लेट अबुक बीगीवेन टू मी या फिरा पै पैसिवाइस में हम लोग इस तरह से चेंज करेंगे लेट ही में नॉट बी टीजड ठीक है उसे चिड़ाया हुआ मत होने दो इसके बाद अगला क्वेस्चन है प्लीज कीप टू दा लेट कि प्रया 22 से चलो तो यहां पर प्लीज आ गया है इस वज़ेस मारा पैसिवाइस इसको अगला क्वेस्चन है डू इट इमीडियेटली इसे तुरंत कर दो तो इसको पैसिवाइस में हम लोग इस तरह से चेंज करेंगे इट सुड बी डन इमीडियेटली आप ऐसे भी बना सकते हैं या फिर आप लेट से भी बना सकते हैं तो लेट से इस तरह से बनाएंग अगर आप चाहो तो शूट से भी बना सकते हो सूट से अगर बनाएंगे तो आपको लिखना होगा दा डोर्स एंड दा विंडो शुड भी ओपेंड इसके बाद अगला क्वेस्टन है डोंट डिस्टॉब दे उन्हें परसान मत करो तो पैसी वाइस इस तरह से हम लोग देखते हैं इस अगला क्वेस्टन इप्लीज हेल्प अद नीडी किर्पिया जरूरत मंदों की साहरता करो तो इसका पैसी वाइस इस तरह से मनाएंगे to help प्रश्ण को देखे तो इसका पैसिवाइस हम लोग इस तरह से बनाएंगे यू आ रिक्वेस्टेट ट्वी जामीन दीस क्वेस्चन ठीक है इसके बाद अगला क्वेस्चन है इस टॉप दीस सिंगिंग एंड डांसिंग इस गाने और नित्य को रोको तो इसका पैसिवाइस इस तरह से हम करेंगे लेट दीस सिंगिंग एंड डांसिंग बी इस्टॉप अर्था इस नित्य और गाने को रुका हुगा कर दो इसके बाद अगला क्वेस्चन है डोंट डिस्टॉब मी मुझे परसान मत करो तो इसका पैसिवाइस इस तरह से बन जाएगा लेट मी इस पेपर नॉट बी रीड अर्थात समाचार पत्र को पढ़ा हुआ मत होने दो इसके बाद अगला क्वेस्चन है कीप टू दा लेट अर्थात बाएस से चलो तो इसमें देख सकते एडवाइस का भाव है तो हम लोग पैसिवाइस बनाएंगे यू आर एडवाइस टू की टू दा लेट अर्थात तुम्हें सला दिया जाता है की बाएस से चलो अगला क्वेस्चन है डोंट इंसल्ट दा पूवर अर्थात गरीब लोगों की बेजती मत करो तो इसका पैसिवाइस हम लोग इस तरह से बनाएंगे लेट दा पूवर नॉट बी इंसल्टेट अर्थ अर्थात गरीब लोगों को बेजत हुगा मत होने दो इसके बाद अगला क्वेस्चन है ओपेंड दा डोर दरवाजी को खोलो तो इसका पैसिवाइस हो जाएगा लेट दा डोर बी ओपेंड अर्थात दरवाजी को खुला हुगा कर दो इसके बाद अगला क्वेस्चन है ड लेट दा विक नॉट बी इंसल्टेड अर्थात कमजूर लोगों को अपमानित हुगा मत होने दो या बेज्जत हुगा मत होने दो तो यह स्टार्टिंग के जो एक से लेकर 17 तक क्वेस्चन थे उनका सोलूसन इसके आगे और भी क्वेस्चन है चलिए अब उनको भी देखते हैं तो वां शूटेंश अगला क्वेस्चन देखते हैं पूट दा वाटल और डाटल को टेबल पर रख दो तो इसका पैसिवाईशं हम लोग इस तरह से बनाएंगे लेट दा बाटल भी पूट अंदा टेबल अर्थात बाटल को टेबल पर रखा हुगा कर दो इसके बाद अगला question है open the windows, खिड़कियों को खोल दो, तो इसका पैसिवाइस इस तरह से बनेगा, let the windows be opened, अर्थात खिड़कियों को खुला हुआ कर दो, इसके बाद अगला question है, tell him to leave the room at once, tell him उसे बताओ, to leave मतलब छोड़ने के लिए, the room मतलब कमरे को, at once मतलब तुरंट, यहनि उसे त तुरंट कमरे को छोड़ने के लिए बताओ या कहो, तो इसका पैसिवाइस हम लोग इस तरह से बनाएंगे, let him be told to leave the room at once, let him be told, उसे बताया हुआ कर दो, to leave मतलब छोड़ने के लिए, the room मतलब कमरे को, at once मतलब तुरंट, यहनि उसे तुरंट कमरे को छोड़ने के लिए ब नियंत्रण सीमा से पीछे धकेल दो, तो इसका पैसिवाइस हम लोग इस तरह से बनाएंगे, let the terrorist be pushed behind the line of control, अर्थात आतंकवादियों को नियंत्रण सीमा के पीछे धक्का दिया हुआ कर दो, इसके बाद अगला question है, shut the door, दरवाजे को बंद कर दो, तो इसका पैसिवाइस इस तरह से बनेगा, let the door be shut, अर्थात दरवाजी को बंद किया हुआ कर दो, अगला question है, take him home, उसे घर ले जाओ, तो इसका पैसिवाइस इस तरह से बनेगा, let him be taken home, उसे घर ले जाया हुआ कर दो, तो एक्टिवाइस हों गया, 24, जो exercise में questions पूछे गए थो, उनका solution, जाते यहाँ पर एक question मैंने आपके लिए लिखा है, और आपको इसका जो answer हो comment के माध्यम से send करना है, तो मैंने यहाँ पर एक्टिवाइस का वाग के लिखा है, sell off this bag, इसे आपको पैसिवाइस में change करना है, और अपने answer को comment के माध्यम से send करना है, I hope students, आप लोगों को यह video काफी अच्छा लगा होगा, थोड़ा सा सोर्गूल जरूर रहा, लेकिन इसको आप लोग थोड़ा सा neglect कीजे, और अच्छा लगा हो वीडियो तो वीडियो को like कीजेगा, और अपने उन friends के साथ share कीजेगा, जिनके लिए वीडियो useful हो सकता है, तो इस वीडियो के साथ हमारा जो ताकि अगर इसमें से कोई question exam में देखने को मिल जाए तो आप पासानी से solve कर सके, तो students मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए, thank you so much for watching this video. झाल